नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए जो पढ़ रहे हैं बिजनेस स्टडी सब्जेक्ट को, यानी कि कॉमर्स वाले बच्चों के लिए। और बेटा इस वीडियो में आप देखेंगे आपके टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस, यानी कि मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके प्री बोर्ड एग्जाम में या बोर्ड एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। बेटा जहाँ तक है जो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उससे लगभग सेवेंटी से एट्टी परसेंट क्वेश्चन पेपर आपका तैयार किया जाएगा प्री बोर्ड और बोर्ड का। तो शुरू कर लेते हैं बेटा क्वेश्चंस से। तो बेटा आपका पहला प्रश्न है यहाँ पर, मानव संसाधन क्या है, इसके विभिन्न क्षेत्रों का विवेचन कीजिए। सेकंड क्वेश्चन है बेटा, नियुक्तिकरण क्या है, इसका महत्व बताइए। थर्ड है बेटा, भर्ती क्या है, इसकी प्रक्रिया एवं स्रोत बताइए। चौथा प्रश्न हो सकता है, नियुक्तिकरण की प्रक्रियाओं का विस्तृत विवरण दीजिए या उल्लेख कीजिए। बेटा इसी प्रश्न को आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कर्मचारियों के चयन की प्रक्रियाओं का वर्णन कीजिए। ये एक ही बात है बच्चे। क्वेश्चन नंबर पाँच हो सकता है, प्रशिक्षण की विधियों का विस्तृत विवरण प्रस्तुत कीजिए। बेटा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स होगा, निर्देशन के सिद्धांत एवं तत्वों को बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन होता होगा आपका, भर्ती एवं चयन में क्या अंतर है, विवरण प्रस्तुत कीजिए। बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे को ऐसा लगता है कि होने वाला है, ये आपको प्री बोर्ड या बोर्ड में जरूर देखने मिल जाएगा। इसके अलावा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, मैस्लो की आवश्यकता सोपान की प्राथमिक विचारधारा का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, अभिप्रेरणा से क्या आश्रय है, इसकी विशेषताएं एवं आवश्यकताओं को बताइए। क्वेश्चन नंबर टेन है बेटा, निर्देशन क्या है, इसका महत्व बताइए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है बेटा, पर्यवेक्षण क्या है, पर्यवेक्षण के क्या कार्य हैं और इसकी विशेषताओं को बताइए। क्वेश्चन नंबर बारह बेटा, प्रबंध विज्ञान भी है और कला भी, समझाइए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे। क्वेश्चन नंबर तेरह, नेतृत्व क्या है, इसकी विशेषताएं एवं लाभ बताइए। क्वेश्चन नंबर चौदह है, संप्रेषण की बाधाएं क्या हैं, इन बाधाओं को दूर करने के उपाय बताइए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक अच्छे नेता के क्या गुण होते हैं, बताइए। क्वेश्चन नंबर सोलह, औपचारिक तथा अनौपचारिक संदेश किसे कहते हैं, इसकी विशेषता बताइए एवं गुण और दोषों को भी बताइए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है बेटा, नियोजन आगे देखने की प्रक्रिया है जबकि नियंत्रण पीछे देखने की, व्याख्या कीजिए।
क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्रबंध क्या है, इसकी विशेषताओं और महत्व का वर्णन कीजिए, साथ ही साथ इसके विभिन्न स्तरों को भी समझाइए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सेबी के कार्य एवं उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, प्रबंध एक पेशा है, समझाइए।
तो बेटा ये थे आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, पूछे जा सकते हैं आपके बोर्ड और प्री बोर्ड एग्ज़ाम्स में। तो प्री बोर्ड और बोर्ड एग्ज़ाम देने से पहले बेटा आप इन क्वेश्चंस की तैयारी ज़रूर रखें, उसके बाद ही एग्ज़ाम देने के लिए जाएं। आशा करती हूँ बेटा ये वीडियो आपके काम आएगी और इसमें से बहुत से क्वेश्चंस आपके pre board and board exam में आएंगे। तो इसी के साथ बेटा मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।